Hello friends, welcome to my channel champ vs mech में आपका स्वागत है। मैं हूं harsh Sharma. तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं हम heat engine. आज हम पढ़ेंगे heat engine के बारे में, refrigerator के बारे में और heat pump के बारे में। तो देखिए ये सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की एप्लीकेशंस होती हैं, किसकी? सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स की। तो इनके बारे में आज पढ़ते हैं कि ये होती क्या है। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं heat pump की। तो देखिए heat pump क्या होता है। heat pump का जो सिंपल सा वर्क है वो क्या करना है कि heat को वर्क में ट्रांसफ़र करना, यानी कि conservation of heat into work, यानी कि heat को वर्क में कन्वर्ट करना। जैसे कि लो ग्रेड एनर्जी को, जैसे कि आपने इंजन इंजन देखे होंगे नॉर्मली, तो वो क्या करते हैं, उसमें हमारा फ्यूल आता है, फ्यूल आने के बाद heat जो है हमारी किस में कन्वर्ट हो जाती है, क्रैंक शाफ्ट के द्वारा वर्क डन में कन्वर्ट हो जाती है। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि heat जो है वर्क में कन्वर्ट हो रही है heat engine के द्वारा, ठीक है। यानी कि लो ग्रेड एनर्जी की जो heat है, यानी कि heat क्या है, लो ग्रेड एनर्जी, और वर्क क्या है हमारी हाई ग्रेड एनर्जी। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि low grade energy is convert into high grade energy. अब देखिए कि heat engine जो है वो एक वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस है, यानी कि वर्क हमें मिल रहा है और heat हमारी एब्जॉर्ब की जा रही है। तो देखिए सिस्टम जो है हमारा heat engine हो गया, ठीक है। तो हमारा सिस्टम जो है वो heat engine जो है वो कैसा, एक वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस है, यानी कि वो हमें वर्क करके दे रहा है, ठीक है। तो देखिए जैसे कि ये heat engine है हमारा, वर्किंग ऑफ heat engine. जैसे कि एक सोर्स है, सोर्स का टेम्परेचर मैंने आपको बताया टी वन, इसमें हमारी heat आ रही है, इससे हमारा क्यू वन, और ठीक है ये हमारा इंजन है, ये हमारा इंजन है। यहाँ से इसने कुछ वर्क डन किया, इसने हमारा कुछ ना कुछ वर्क डन किया। अब वर्क करने के बाद इसमें से जो बची कुछ heat थी वो हमारी निकल गई क्यू टू के द्वारा, किसमें, सिंक में, जिसका टेम्परेचर कितना है हमारा टी टू है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे याद रखिए कि हमारा ये वर्क प्रोड्यूसिंग डिवाइस होता है heat engine. जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास एक heat engine है, इसमें से टेम्परेचर आया हमारा टी वन, मतलब जो सोर्स है उसमें से आया heat आई, ठीक है, और हमारा कुछ ना कुछ हमें वर्क डन मिला। वर्क डन मिलने के बाद heat हमारी रिजेक्ट हो गई सिंक में। यही प्र, यही प्रोसेस होती है। तो आप इसको कैसे, अब देखिए इसकी होती कैसी है, एफिशिएंसी वगैरह कैसे निकालते हैं। तो देखिए क्यू वन जो है हमारा, मैंने आपको बताया कि टी वन की वैल्यू टी टू से ज़्यादा होती है, तो देखिए क्यू वन की वैल्यू भी क्यू क्यू टू से ज़्यादा ही होगी, यानी कि क्यू वन के द्वारा जब हम इतनी heat भेज रहे हैं तो इससे हमें क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं, एक तो वर्क डन मिल रहा है, एक तो वर्क डन मिल रहा है और एक हमें क्यू टू मिल रहा है, यानी कि क्यू वन जो है वो किसके बराबर होगा, डब्लू प्लस क्यू टू के बराबर। और डब्लू बराबर अगर हम लिखें तो हम क्या लिख सकते हैं, डब्लू बराबर Q one minus Q two भी लिख सकते हैं, क्योंकि क्यू वन जो है ग्रेटर देन क्यू टू, यानी कि क्यू वन जो है क्यू टू से ज़्यादा है। तो देखिए आउटपुट हमारा क्या है, हमको पता है आउटपुट, आप लोग सोचें कि आउटपुट हमारा ये हो सिंक का क्यू टू, नहीं, क्यू, क्योंकि हमारा ये आउटपुट हमें चाहिए ही नहीं, हमें क्यू टू नहीं चाहिए। हमारा जो desiredeffect है, यानी कि जो हमें चाहिए, हमें क्या चाहिए, हमें वर्क चाहिए।
तो हमारा हमारा आउटपुट क्या है, वर्क हो गया। और इनपुट में हम क्या दे रहे हैं, इनपुट में तो हम Q1 दे रहे हैं, तो इनपुट में क्या हो गया Q1 and W upon Q one, और W की जगह पे हम लिख सकते हैं Q1 upon Q two. तो देखिए ऐसे भी लिख सकते हैं कि Q1 one minus Q two upon Q one, ये किसका फॉर्मूला हो गया, ये हो गया heat engine की एफिशिएंसी का फॉर्मूला, ठीक है। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि देखिए efficiency is equal to one minus Q two upon Q one, ऐसे भी लिख सकते हैं हम इसको। अब सिंपली आप याद रखिए, मैंने आपको एक चीज़ याद रखना कि देखिए Q1 सबसे ज़्यादा होगा, Q1 सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। हमारा वर्क डन जो होगा वो भी कम होगा इसके कंपेयर में, और हमारा Q2 होगा वो भी कम होगा इसके कंपेयर में, ये दोनों चीज़ें कम होंगी, यानी कि वर्क भी हमें थोड़ा कम मिलेगा, heat तो हमारी ज़्यादा होगी। तो देखिए वर्क जो है हमें कम मिलेगा, ठीक है, यानी कि वर्क जो है कम होगा, heat, heat जो है हमारी जितनी भी heat आ रही है उसके कंपेयर में Q1 ज़्यादा है। अब देखिए Q1 की जब वैल्यू ज़्यादा होगी कि W हम बढ़ा रहे हैं, W को हम कम कर रहे हैं, W हमारा कम है, W हमारा कम है, तो सिंपली हमको पता है कि हमें एफिशिएंसी भी कम मिलेगी, हमें क्या एफिशिएंसी भी कम मिलेगी, वर्क कम मिल रहा है तो एफिशिएंसी कम, यानी कि एफिशिएंसी जो होगी वो हमारी क्या होगी, लेस देन हंड्रेड परसेंट, यानी कि हंड्रेड से कम ही कम होगी, हंड्रेड से हंड्रेड भी नहीं होगी, यानी कि नेवर हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट, यानी कि heat engine जो होता है हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट तो होता ही नहीं है, उससे कुछ ना कुछ कम ही होगा, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि heat जो है can not flow lower body to hot body by self, by self, यानी कि सेल्फ के द्वारा, यानी खुद के द्वारा हॉट हॉट heat जो है हमारी लोअर बॉडी से हायर बॉडी की ओर, यानी कि कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की ओर ट्रांसफ़र नहीं हो सकती। उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, यानी कि अगर हमें ये ऐसा कराना हो तो हम क्या करेंगे, तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं refrigerator. यानी कि अगर हमें कोई लोअर बॉडी है, यानी कि जिसका टेम्परेचर कम है थोड़ा सा, हमें उसमें से heat निकालनी है, जब heat निकालेंगे तो ठंडी हो जाएगी, तो उसके लिए हॉट बॉडी, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की ओर अगर हमें heat निकालनी है, बट पॉसिबल, जब ये पॉसिबल कैसा होता है, ये पॉसिबल जब ही होगा कि जब refrigerator में हम जो है वर्क को कुछ ना कुछ refrigerator में वर्क दें, but possible if we get some work done, यानी कि हम उसमें कुछ ना कुछ वर्क डन दे दें, सिस्ट, मतलब सिस्टम जो है या refrigerator उसमें वर्क डन देंगे तभी होगा। तो देखिए refrigerator क्या होता है, refrigerator is a device which is maintain a body at lower temperature as compare to surrounding temperature, यानी कि कोई भी सिस्टम है उसका टेम्परेचर हमें जो है कम ही रखना है, उसमें से अगर टेम्परेचर हमें कम रखना है तो हम क्या करेंगे, उसमें से कंटिन्यूसली heat निकालते जाएंगे, उसमें से क्या करेंगे, heat को निकालते जाएंगे, और जब heat को निकालेंगे तो क्या होगा, उसका टेम्परेचर कम हो जाएगा, यानी कि वो ठंडा हो जाएगा।
तो heat एब्जॉर्ब क्या करती है, heat एब्जॉर्बर के रूप में कौन काम करता है, heat एब्जॉर्बर के रूप में काम करता है हमारा रेफ्रिजरेंट, उसको हम क्या कहते हैं, रेफ्रिजरेंट। अब याद रखिए कि refrigerator जो होता है वो हमारा एक वर्क कंड्यूसिंग, वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है, यानी कि अगर हम उसमें कुछ वर्क देंगे, वर्क कुछ देंगे तभी तो वो हमारा heat रिजेक्ट करेगा, यानी कि refrigerator कैसा एक वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है। इसमें याद रखिए कि इसमें जो है हम एफिशिएंसी नहीं निकालते, इसमें एफिशिएंसी नहीं निकालते, इसमें हम क्या निकालते हैं, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, यानी कि refrigerator की हमारी परफॉर्मेंस कैसी है, यानी कि इसमें हम एफिशिएंसी को पता नहीं करते, इसमें हम सीओपी को पता करते हैं। सीओपी की फुल फॉर्म होती है कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, ठीक है। तो देखिए refrigerator किस तरीके से, सेम उसका उल्टा है कि एक टेम्परेचर बॉडी है ये, इसका टेम्परेचर टी टू है, यहाँ से हमें कंटिन्यूसली heat निकालनी है, ये जाएगी किसमें, refrigerator में। refrigerator कैसे काम करेगा, जब हम इसमें वर्क देंगे, कुछ, कुछ ना कुछ वर्क देंगे तभी ये वर्क करेगा, ठीक है। जब हमने इसमें वर्क दिया और इसमें से कंटिन्यूसली heat निकलती गई तो ये heat कहाँ जाएगी, ये heat जाएगी एटमॉस्फेयर में, या कोई भी हम कह सकते हैं कि दूसरी जगह पर हमें heat भेज देते हैं, सराउंडिंग में heat को भेज देते हैं, ठीक है। यानी कि heat जो है टी टू से टी वन की ओर फ्लो हो रही है, यानी कि लोअर बॉडी से हॉट बॉडी की ओर फ्लो हो रही है, ठीक है। तो सी ओ पी क्या होता है, सी ओ पी सिंपल वही है, आउटपुट अपॉन इनपुट, यानी कि हमारा जो आउट, या हम कह सकते हैं desiredeffect अपॉन वर्क, ऐसे भी याद रख सकते हैं आप। desiredeffect का मतलब क्या होता है, desiredeffect मीन्स मेन पर्पस। हमारा मेन पर्पस क्या है इसमें, हमारा मेन पर्पस वर्क देना तो है ही नहीं, या क्यू वन जो है सराउंडिंग में भेजना है ही नहीं। हमारा मेन पर्पस ये है, हमें इससे मतलब नहीं कि heat हम कहाँ भेज रहे हैं, हमारा मेन पर्पस ये है कि हम heat कहाँ से निकाल रहे हैं, ये इस सिस्टम से heat निकाल रही है, यानी कि मेन पर्पस क्या है, हमारा मेन पर्पस या desiredeffect है क्यू टू, यानी कि क्यू टू को हमें निकालना है। तो desiredeffect क्या हो गया, क्यू टू, और हमारा इनपुट कितना हो गया, इनपुट क्या वर्क है, इनपुट हमारा वर्क ही तो है, तो वर्क कितना हो गया Q one minus Q two, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि डब्ल्यू बराबर Q one minus Q two होता है, ठीक है। तो देखिए heat pump क्या होता है, heat pump is a device which is maintain a higher temperature as compare to surrounding. Heat pump में फ्लो जो है कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की हो रही होगा, कोल्ड से हॉट की हो रही होगा, लेकिन हमारा मेन पर्पस क्या होगा, हमारा मेन पर्पस है कि किसी भी जो भी हमारा heat है उसको हमें फ्लो कराना है, दूसरी जगह पे हमें heat भेजनी है, यानी कि मेन पर्पस हमारा क्या होगा क्यू वन। कैसे वो अभी आपको बताऊंगा। यानी कि heat pump is a device which is maintain at higher temperature, किसी भी चीज़ को हायर टेम्परेचर पर मेंटेन करना है हमें compare to surrounding. It is also a work consuming device, यानी कि ये कैसा है, वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है, जैसा कि मैंने आपको refrigerator भी बताया था, ठीक है। It can conversion of work into heat, ये भी क्या करता है, वर्क को heat में कन्वर्ट करता है, यानी कि इसीलिए वर्क कंज्यूमिंग डिवाइस है। कैसे, सेम प्रोसेस वही है जैसे मैंने आपको बताया refrigerator की तरह, बस इसमें अंतर क्या है, इसमें refrigerator से और उसमें अंतर बस इतना है कि इसमें हमारा heat pump में, किसमें, heat pump में जो हमारा desiredeffect होगा, यानी कि desiredeffect क्या है हमारा, desiredeffect है Q1, यानी कि heat हमें इस बॉडी में भेजनी है, किससे, एटमॉस्फेयर से heat ली किसने, heat pump ने, एटमॉस्फेयर से heat ली है heat pump ने, कुछ वर्क करके हमने इसमें कुछ वर्क दिया heat pump में, और ये heat जो है हमारी कहाँ निकल गई, ये heat हमारी निकल गई किसी भी बॉडी में हमने भेज दी। तो ये बॉडी जो है टेम्परेचर बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, तो बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करना वो हमारा refrigerator का या heat pump का काम होता है। अगर हमें लोअर टेम्परेचर को मेंटेन करना है तो वो refrigerator का काम है, अगर हमें हायर टेम्परेचर को मेंटेन करना है तो वो हमारा heat pump का काम है, ठीक है। इसकी सीओपी कितनी होती है, इसकी सीओपी का फॉर्मूला वही है, desiredeffect upon work done. तो desiredeffect आपको पता है Q1 है, Q1 upon Q2 work done हो गया, ठीक है। तो देखिए अगर हमारा इसमें याद रखिए Q1 बढ़ेगा, हम कह रहे हैं कि अगर हम बहुत ज़्यादा heat भेजते जा रहे हैं भेजते जा रहे हैं भेजते जा रहे हैं तो heat pump में क्या होगा, हमारा जितनी heat जाएगी, हमें हमारा मेन पर्पज़ ही Q1 है, तो हमें जितनी ज़्यादा heat भेजते जाएंगे तो हमारी सीओपी भी तो बढ़ेगी, Q1 बढ़ेगा तो सीओपी बढ़ेगी, ठीक है, यानी कि Q1 बढ़ने से सीओपी बढ़ेगी। लेकिन अगर हम ज़्यादा वर्क डन दे रहे हैं तो भाई हमें वर्क काम ज़्यादा करना पड़ रहा है, यानी कि वर्क ज़्यादा कर रहे हैं तो हमें सीओपी कम मिलेगी, ठीक है। तो देखिए refrigerator जो होता है मैंने आपको बताया था, इनमें कंपेयर, कंपैरिजन देख लीजिए कि सीओपी जो होती है उसमें desiredeffect क्या था, Q2 था, बस अंतर सिर्फ इतना सा ही है, Q2 था और heat pump में क्या था, desiredeffect Q1, ठीक है, बाकी का सब कुछ कॉमन है। Q1 बढ़ेगा, अब याद रखना कि refrigerator में Q1 बढ़ेगा, यानी कि Q1 को अगर हम बढ़ा दें तो सीओपी कम हो जाती है, बट अगर heat pump में ही अगर हम Q1 को बढ़ा दें तो हमारी सीओपी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। तो देखिए आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि हमारी Q1 की वैल्यू को बढ़ाने पर किसकी सीओपी बढ़ रही है, किसकी बढ़ रही है, heat pump की। यानी कि इससे हमें ये पता चल रहा है कि हमारे इस heat pump की सीओपी refrigerator से भी ज़्यादा होती है। कैसे, अब कितनी ज़्यादा होती है, तो इसका एक फॉर्मूला होता है COP of heat pump is equal to COP of refrigerator plus one, यानी कि सीओपी ऑफ heat pump यानी heat pump की सीओपी refrigerator की सीओपी से एक अधिक होती है, यानी कि वन प्लस होती है, ठीक है। तो देखिए सीओपी ऑफ heat pump मैंने आपको बताया Q1 upon Q1 minus Q2, ये मैंने heat pump की सीओपी बताई थी, ठीक है। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था कि heat engine की एफिशिएंसी कितनी होती है। heat engine की जो एफिशिएंसी होती है वो होती है Q1 minus Q2 upon Q1।
ये पढ़ी थी। तो देखिए एक दूसरे के दिख रहा है हमें इन्वर्सली प्रपोजनल है, इन्वर्स में है, यानी कि एक वटे में है। तो जब एक वटे में है तो क्या होगा, efficiency of heat pump is equals to one upon C O P of heat pump. Efficiency of heat engine is equal to one upon C O P of heat pump, ठीक है, ये हो जाएगा। अब मैंने आपको बताया कि C O P of heat pump किसके बराबर होती थी, F C O P of refrigerator plus one, ऐसे भी लिख सकते हैं हम। तो देखिए एफिशिएंसी ऑफ heat engine क्या हो गया, एफिशिएंसी ऑफ heat engine हो गया is equal to one upon C O P of refrigerator plus one. आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अब C O P of refrigerator अगर हमें निकालना हो तो हम उसको ऐसे भी लिख सकते हैं, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है formula, C O P of refrigerator is equal to one upon one upon efficiency of heat engine minus one. ये आपको न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने में काफ़ी हेल्प करेगा, आप इसको नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, तो आप इसको याद कर लेना। C O P of refrigerator is equal to one upon efficiency of heat engine minus one. तो थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you.